हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब, I hope कि आप सभी अपने घरों में स्वस्त होंगे, मैं सोनिया आप सभी का स्वागत करती हूँ, मेरे चैनल ब्यूटी एंड फैशन इन इंडिया में, तो आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ, तीन मोस्ट पॉपुलर डिजाइनर लह नहिंगो की कलेक्शन, जैसा कि वैडिंग सीजन आने वला है, आप सभी की बहुत सारी रिक्वेस्ट मुझे मिल रही है, नहिंगो के लिए, तो तीन बैस्ट आप्शन में आज आपके लिए लेकर आई हूँ, अगर आपको इन में से कोई भी नहिंगा पसंद आता है, आप उसे परचेज करना चाते हैं, तो आप मुझे वर्टसेप करके अपना ओडर प्लेस कर सकते हैं, और अगर आप मेरी और भी कलेक्शन देखना चाते हैं, तो आप मेरे दूसरे चैनल को सब्स्राइब कर सकते हैं, और आप मुझे इंस्टागैम पर फूलो कर सकते हैं, पर अप्लोड करती रहती हूं जिससे आपको लुक का आइडिया हो जाए तो आप मुझे इंस्ट्राइगा पर भी फोलो कर सकते हैं सभी के जो डिटेल्स है वह आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी आप चेक आउट कर लीजेगा तो चलिए और देन ना करते है शुरू करते हैं आज का वीडियो तो आज का जो फर्स लेंगा है वो कुछ इस तरह से आएगा आप देख सकते हैं कुछ टील ग्रीन टाइप का इसका कलर है आप देख लिए चीज तरह से लहंगा आएगा सभी जो लहंगे आपको storage pack में मिलेंगे मैंने open कर लिए है क्योंकि उसमें time waste हो जाता है इस लहंगे में आएगा एक डुपट्टा और डुपट्टे के साथ यहाँ पर blouse attach है और एक heavy सा लहंगा इस लहंगे का peach color already मैं कर चुकी हूँ आपको link जो है वीडियो का description box में मिल जाएगा आप check out कर लिजेगा मुझे मेरे जो customers हैं वो request कर रहे थे कि इसका जो green color है वो भी आप show कीजिए तो आज मैं आपको green color दिखा रही हूँ अगर आप peach color के लिए interested हो वो भी आपको मिल जाएगा तो first मैं आपको लहंगा दिखा दिती हूँ लहंगा जो है कुछ इस तना से आएगा आप देख लीजे काफी heavy लहंगा है बहुत ही प्यारा सा green color है आप देख सकते हैं लहंगा जो है semi stitch condition में आएगा पूरा लहंगा ready है आपको just एक side की सिलाई लगवानी है और कुछ भी आपको लहंगे में करवाने की जरूरत नहीं पड़ेगी लहंगे का जो fabric है वो टापिटा silk आएगा और अंदर की तरफ आपको lining लगी हुई मिल रही है और नीचे की तरफ आपको अच्छा खासा can can भी लगा हुआ मिल रहा है तो आप देख सकते हैं इतना चोड़ा जो है can can दिया हुआ है और lining में भी आपको canvas लगा हुआ मिल रहा है तो पूरा लहंगा अच्छे से ready किया गया है canvas, can can, lining सब attach है बात करें लहंगे की pattern की तो ये कलीदा लहंगा है कलीओं में लहंगा बनाया गया है फ्लेयर में काफी अच्छा कासा है और क्योंकि इसका fabric है वो टाफिटा silk है जो की थोड़ा खड़ा खड़ा रहता है तो वैसे भी इसका look जो है round में रहता है इस तरह से लहंगा आएगा लहंगे की जो embroidery है वो white color से की गई है इस तरह से white color की embroidery है और ये जो white color का thread है इसमें थोड़ा थोड़ा सा silver color का रेशा होता है जिससे इसमें हलका हलका shine रहता है थोड़ा सा आपको दिखाती हूँ होग के आपको नजर आ जाए ये देखिए आप ऐसे हलका हलका silver color का जो है इस thread में रेशा रहता है तो इस तरह से heavy embroidery जो है पूरे लहंगे में की गई है लहंगे की quality बहुत अच्छी है embroidery की quality भी बहुत अच्छी है आप देख सकते हैं कितनी fine embroidery जो है पूरे लहंगे में की गई है और नीचे तक आपको इसी तरह से भरा हुआ लेंगा मिलेगा इस तरह से ये नीचे का डिजाइन है पूरे फ्लेयर में आपको इस तरह से हैवी इम्राइडी का वर्क मिल रहा है आप देख लीजिए ये जो वर्क है आपको ओल ओवर लेंगे में मिलेगा जिसमें कि आपको फ लहेंगे के साथ जा सकते हैं एकटम सिंपल सोबर सा लुक है लेकिन हैवी लहेंगा है तो यह हमारा लहेंगा हो गया जिसको आप 42 वे साइज तक वेर कर सकती है अब मैं आपको इसका डूपट्था और ब्लाउस दिखा देती हूँ तो लहेंगे का जो ब्लाउस है कुछ इस तरह से आएगा आप देख लीजिए यह इस तरह से फ्रांट साइड आएगी जिस पे सेम वाइट कलर की इम्राइडरी का वर्क है और वर्क एकदम हैवी किया गया है पूरा जो ब्लाउस है वो हैवी बनेगा इस तरह से फ्रांट पा पूरा हैवी है तो यह जो लहंगा है रेडी होने के बाद पूरा हैवी बनेगा 42 पस साइज तक आप इस ब्लाउस को स्टेच करवा सकती है तो आपको दिखायती है रुपट्टा जो की सेम टील ग्रीन कलर में ही आएगा नेट का टुपट्टा है soft net है 2.5 में आएगा फोर साइड आपको इस तरह से यह बॉर्डर का वर्क मिल रहा है सेम वर्क जो है आपको लहंगे और ब्लाउस में मिल रहा है वही आपको फोर साइड टुपट्टे में भी मिल रहा है और टुपट्टा जो है बहुत प्यारा बॉर्टल ग्रीन कलर का सीक्वेंस लहंगा है इस ट्राइप का ब्लू कलर का लहंगा मैंने पहले किया था जो की एक सेलिबिटी इंसपार लहंगा था वो मैंने अपने दूसरे चैनल पर उसका वीडियो डाला हुआ है उसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन वॉक्स में आप check out कर लीजेगा पर मुझे बहुत ज्यादा request आ रही थी उसमें color option लाने के लिए तो ये bottle green color में उसी same लहंगे में लाए हूँ just उसमें जो sleeves की लटकन थी वो इसमें नहीं आती है पूरा लहंगा बाकी same आएगा आप देख लिजिए अगर आप blue color के साथ नहीं जाना चाते तो आप bottle green के साथ जा सकते हैं इसमें आपको एक grey color और मिल जाएगा तो इस लहंगे में आएगा एक blouse एक टूपट्टा और एक बहुत प्यारा सा हैवी सा लहंगा तो फर्स मैं आपको लहंगा दिखा देती हूँ जो की fully ready made आएगा इसमें आपको कुछ भी करवाने के जुरूरत नहीं है पूरा लहंगा रेडी है तो इसका जो फर्स लुक है कुछ इस तना से आएगा आप देख लीजिए लहंगा fully ready made है और लहंगे का जो fabric है वो viscose velvet है viscose velvet के उपर आपको इस तरह से green color का ही sequence का work मिल रहा है और यह जो sequence है यह चिपकाए नहीं गए है यह thread से embroidery से लगाए गए है तो यह निकलते जड़ते नहीं है तो आप देख लीजिए इस तरह से पूरे लहंगे में आपको इतना heavy sequence work मिल रहा है velvet के लहंगे के उपर पूरा heavy sequence work आएगा फ्लेयर में लहंगा बहुत अच्छा है इस तरह से आप देख लीजिए इसका फ्लेयर यह इसका one side का फ्लेयर है नीचे की तरफ आपको can can लगा हुआ मिल रहा है पूरे लहंगे में can can आएगा और lining भी attached है तो इसका फ्लेयर वगयरा जो है काफी अच्छा आएगा लहंगे की जो waist है 42 waist size तक आप इसको wear कर सकती है तो आप देख लीजिए इस तरह से लहंगा आएगा आप देख सकते हैं कितना प्यारा shine कर रहा है इसका look जो है बहुत संदर आता है wear करने के बाद अगर आप बहुत ज् नहीं है लेकिन इसका look जो है वह हैवी आता है तो आप देख लीजिए इस तरह से यह लहंगा आएगा जिसमें कैन कैन वगयरा सब लगा हुआ है इसका जो ब्लाउस है सेम विसकोस वेलवेट में आएगा वन मिटर का पीस आपको दिया गया है 46 पर साइज तक भी आप ब्ल नवा सकते हैं तो यह इसका ब्लाउस हो गया हम आपको इसका डुपट्टा दिखा देती हूँ जो कि सेम बोटल के इन कलर में आएगा नेट का डुपट्टा है 2.5 मिटर में आएगा 4 साइड आपको सीक्वेंस का बॉर्डर दिया गया है तो यह इसका डुपट्टा हो गय अवरोल लहंगा बहुत सुन्दा है और इस तरह के लहंगे की मुझे बहुत जादा रिक्वेस्ट आती रहती है और यह हमेशा ही सेल होते रहते हैं इसका कभी भी ट्रेंड नहीं जाता है मैंने सबसे पहले गोर्डन लहंगा किया था इसी टाइप का वो अभी तक सेल हो र मैं आपको दिखाते हूं मेरा मोस फेवरेट थर्ड लहंगा जो कि आज कल बहुत ज्यादा रेंड में है जो कि कुछ इस तरह से आएगा सभी लहंगों की प्राइस रिटेल और रियल पिक्चर जो है मैं स्क्रीम पर डाल दूंगे आप देख लीजिएगा यह वाले लहंग इस तरह से आएगा आप देख लीजिए इस तरह से लहंगा है फ्लेयर में बहुत अच्छा है और आज कल बहुत ज्यादा पसंद किया जा रहा है लहंगे का आप कलर ही देख सकते हैं कि तरह ब्राइट पिंक जो है कलर दिया गया है और लहंगे का जो फैब्रिक है वो जॉ पूरा जो लहंगा है वो printed digital print में बनाया गया है इस तरह जो फैब्रिक में digital print है और print भी बहुत सुदर है इस तरह से roses बनाए गए है यह जो print है ओल ओवर लहंगे में आएगा और लहंगे में prints के साथ आपको embroidery का work भी मिल रहा है तो जो bottom side है यहाँ पर आपको इतना प्यारा जो है cut work के साथ golden जरी का work मिल रहा है जो की नीचे की तरफ पूरे फ्लेयर में आएगा इस तरह से पूरे फ्लेयर में आपको golden जरी का work मिलेगा और नीचे की तरफ कट वर्क भी किया गया है और इसी तरह से आपको मिडल में भी पूरे लहंगे में यह जो मॉटिफ है यह गोल्डन जरी के बनाए गए हैं यह पूरे लहंगे में इस तरह का वर्क भी मिलेगा लहंगा जो है प्लीट में बनाया गया है बहुत अच्छा है सैमि स्विच इतना चोड़ा चाहसा कैन्वस आपको लाइनिंग में मिलेगा और इतना चोड़ा आपको कैन कैन भी लगा हुआ मिल रहा है तो फ्लेयर में कोई लिक्कत नहीं आने वाली है और रेडी फैब्रिक जो है काफी अच्छा खासा यूज किया गया है बहुत अच्छा बनाया ग और नीचे की तरफ भी आपको इस तना से कट वर्क के साथ जरी का वर्क दिया गया है तो आप देख लीजिए लहंगा कितना सुन्दर है 42 वे साइज तक आप इस लहंगे को स्टिच करवा सकती है तो यह हमारा लहंगा हो गया इसका जो ब्लाउस है वो टू टाइप में आपको मिलेगा फर्स जो है नीचे की तरफ चोली आएगी जो कि सेम पिंक कलर में ही दिया गया है जॉर्जट का फैब्रिक है यह इसका फ्रांट पार्ट आएगा जिसमें गोल्डन सीक्मेस का इतना प्यारा वर्क किया हुआ है तो इससे बैस पार्ट यह है कि डबल लेयर में लेंगा है और फुल स्लीव में दिया गया है तो अगर आप विंटर्स में कोई मैरिज अटेंड करना चाहते हैं आपके घर में फंक्शन है वो विंटर्स में आ रहा है तो आपको यह काफी बैनिफिट मिल रहा है कि इसमें फु गोल्डन जरी का वर्क मिल रहा है इसे तहां से आपको पूरे टॉप में फ्रांट बैक यह गोल्डन जरी का वर्क मिल रहा है जिसमें साथ में सीक्वेंस वर्क भी किया गया है फुल स्लीव है स्लीव के उपर भी आपको सेम उसी तरह से गोल्डन वर्क मिल रहा है साथ में प्रेंडी लग रहा है तो यह इसका श्रग हो गया और जैसा कि mostly लेंगों में यह तो श्रग दिया जाता है यह डुपट्टा दिया जाता है आपको इसमें श्रग के साथ डुपट्टा भी मिल रहा है यह इसका बैस पार्ट है इस तना से soft net का डुपट्टा आएगा 2.5 में पिंक कलर का ही डुपट्टा है फोर साइड आपको इस तना से golden कलर की जरी का और sequence का work मिल रहा है इस तना से cut work का border बनाया गया है और middle में भी आप देख सकते हैं पूरा डुपट्टा हैवी बनाया गया है तो यह इसका डुपट्टा आएगा तो बहुत ही सुंदर लहंगा है वर्क बहुत ही प्यारा है ब्लाउस के साथ साथ आपको श्रग भी मिल रहा है आप चाहे तो ब्लाउस सिंपल वेर करके डुपट्टा ले सकती है और अगर आप डुपट्टा ना लेना चाहे तो चोली के साथ आप श्रग वेर कर सकती है और आप चाहे तो दोनों भी ले सकती है या आपकी choice है लेकिन इस लहंगे के साथ आप बहुत सारे experiments कर सकती है color बहुत प्यारा है और एकड़ ट्रेंडिंग pattern है printed है उसके उपर embroidery work है और बहुत ज्यादा costly भी नहीं है तो अगर आप अपने special day के लिए या अपने आने वाले वीडियो में किस तरह की collection आप देखना चाहते हैं वो भी आप मुझे comment करके बता सकते हैं मैं कोशिश करूंगी उसी तरह की collection आपके लिए लेकर आउं तो यह था आज का वीडियो अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा जिससे जाता से यादा लोगों को मेरे चैनल के बारे में में रिकलेक्शन के बारे में पता लग सके तो मिलते हैं अगले वीडियो में तिल देन बाई